भाई अगर इतनी हाइट से हम किसी एक को डाले तो अपकोर्स वह फूटेगा यहाँ पर हम साइन्स के हैल्प से अंडे को ड्रोप करेंगे और उसे फूट में से बचाएंगे ठीक है तो लगबग 5 ट्रिक पर हम काम करेंगे और देखते हैं उनमें से कितनी काम करती है तो दूर कर लेना और से लिए वीडियो को अब भी ने टाइम होगा इस टार्ट तो भाई यहाँ पर हम फर्स ट्रिक पर काम करेंगे बोटल लेंगे बोटल को यहां से पाड़ देंगे और लगबग इतनी पाड़ देंगे जिस्टे के हमारा एग इसके अंदर आसानी से चला पानी को और फिर इसे ड्रोफ करके देखते हैं यह आईडिया हमारा काम करता है याकी नहीं तो हमें बस कुछ इतना ही करना है बोटल को हमने सील कर दिया बहुत ही अच्छी तरीके से यहां पर आप देख सकते हैं और डारक्ट हमें इसे बोटल को कर देना है बंद और मैं से डारक्ट ऐसे सीधे ही डाल कर देख हैं यह नहीं तो मैं यहां पर बोटल को ड्रोफ करता हूं नीचे और देखते हैं हमारा नहीं पूछता या कि नहीं तो यह आईडिया थो काम नहीं किया हम जूम करके आपको दिखाना चाहेंगे वहाँ पर जो फूट चुका है यहां पर हमारी अंडे की ट्रेय जो हमारे अंडे के साथ आती है यहां पर बीच में एक इंडे को रखेंगे उसे ट्रेय को बंद कर देंगे और फिर सील करके तो अब हमारा तयार है यह वाला सिस्टेम अब इस चीज को ड्रोप करके देखते हैं आप यहां पर देख सकते हैं जो हमारा एगा वो बिल्कुल सुरफ्चित है इसके अंदर सुरफ्चित बंद है और मैंसे एक बाद उखाड के भी दिखानबना चाहूंगा आपको तो यह आप देख सकते हैं बिल्कुल सुरफसित है हमारा यह वाला आइडिया हमारा काम करेगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना तो यहां पर हमने डेड़ बाइड़ का परस्वार स्यार गिया है जो कि फॉल स्टीं से बना है और साद में एक ठंगा हुआ है अब इसे ड्रो प करके देखते हैं यह वाला आइडिया करता है यहां पर जो हमारा आएगा हूँ इधर ड्रोप हुआ है अगे लेसे बहुत देशी तरीकर से क्राम किया है बाई और यहां पर कनी में लगा था मैंने वीडियों सही तरह नहीं देखा पर मेरा ध्यार गया कि कनी में लगा था बाकी नीचे गिनने की वेसे यह नहीं फूटा एक बार फिर दूबार से ट्राइब करके देखते हैं हावा की वेसे साइड में आ गया था और यहां पर क्रैक हो चुका है सेकेंड टाइंड रोप कर रहे हैं डालो और हई सच में अब की पार जो हमारा एग है वो बस गया है हमारे पैरसूट जो है वो बहुत अच्छी दरीके से काम कर रहा है एक बार आप यहां पर भी मैंसे छोड़ करके दिखाता हूं दूसरे गरों पर बेज जाने वाले यंत्र यानि खोज करने वाले यंत्रों को जब लैंडिंग की जाती है तो वहाँ पर एयर बैक का स्तमाल क्या जाता है हम भी इस वीडियो में एयर बैक भी बना कर देखेंगे वो भी बैलून का और इस चीज़ को हम खुद ट्राइ करक है और या फिर हमारे अप को परटाक्ट करेगा या फिर नहीं और यह कैसा मतलब हमारा या उन्ह बच पाएगा या सब्सक्राइब करें अलए पहले से तयार करते ह剛剛 مب Millennance से तयार कर रहे हैं जैसे ही हमारा बैलून का बना एर बैग नीचे गिरा एक गुब बारस का फट गया नीचे कांटों की बज़े से और भाई हमारा एक जी हाँ हाँ अबेचक साही सलामत है बागी बैलून फट चुए हैं कुछ और भाई इसने बहुत यची तरीके से काम किया तो इसके लिए एक लैक तो जरूर बनता है तो यह तयार की है है लकड़ी का स्टैंड जो की हर सरफस से एक दम त्लाइस से टिकता है यानि अन्दा नीचे नहीं गीरता अब ऐसे देख सकते हैं अब देखेंगे से यह हाइट पर कैसे काम करें और यहां पर यह बिल्गुल सही तरीके से काम करता है अब हाइट से देखते हैं यह काम सही से करेगा या फिर नहीं उसे भी अपने हाइट पर तो मैं यहां से सिर्फ ड्रोप करता हूँ और यहां से मैं सीधा डाल रहा हूँ अब इसको सिसी पर डालेंगे तो वान टू ट्री आप देखते हैं हमारा लखणी का स्टेंड एक को बचा पायाया है या पिर नहीं यहां पर देख सकते हैं जो अपर लखणी का स्टेंड वह भी साही सलामत है और हमारा एक ही तो है अब उपर से स्बसे अच्छा प्रोजेक्ट जो आइडिया है वो कौन सा लगा हमें मेरे साथ से जो बिलून वाला था उसलिए बहुत इची तरीके से काम गया और यहाँ पर जो हमारा है लगड़ी काम ने स्टैंड चाइप बनाया था इसलिए तो सबसे अची गाम बस मेरे साथ से इसी ने किया वर आपको क्या लगता है आप में कमेंट पॉक्स में जुरू बताना और या कि हम इसके साथ और कुछ ाइडिया फिट कर गे इस चीज को ट्राइक कर सकते हैं वो भी आप में जुरू बताना और हमारी मेहनत के लिए एक वीडियो को यार लाइक जरूर कर लेना चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लेना यार आपके छोड़ते भाई का चैनल है तो मिलें कुछ नवीड़ साथ तक तक लिए जाहिए जैवार